आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Question में हमें assertion दिया है A horse has to pull a cart harder during the first few steps of his motion और region दे रखा है कि the first few steps are always difficult और हमारे पास यहाँ पर चार ओप्शन दे रखा है परला है if both assertion and reason are true and the reason is the correct explanation of the assertion दूसरा option है if both assertion and reason are true but the reason is not the correct explanation of the assertion थर्ड ओप्शन है if assertion is true but reason is false और फूर्थ ओप्शन है एक both assertion and reason are false तो हमें जो assertion दिया है वो है कि a horse has to pull a cart harder during the first few steps of motion तो मालिया यह कार्ट है और इसको यह गोड़ा ऐसे खीच रहा है तो यहाँ पर जो assertion दिया है उसके अनुसाल जो first few steps है इस motion का यहाँ पर यह मालिया एक plane surface है तो इस motion का जो first few step है वो harder होगा यह हमें बताना है क्यों तो जब भी कोई object जो है वो stationary state में रहती है तो उसको खीचने के लिए जब भी हम force लगाते हैं तो उस समय जो force लगता है वो limiting friction force के against लगता है और यहाँ पर अगर हम limiting friction को म्यू लिखे हैं तो limiting friction force जो होगा limiting friction को अगर हम यहाँ पर म्यू लिखे हैं तो यहाँ पर चुकी अगर इसका जो मास है वो capital M आले तो यह हो जाए गता है M G और यहाँ पर जो limiting friction है वो म्यू है तो यह normal होगा N और जो limiting friction होगा वो पीछे की तरफ लगेगा यह हो जाएगा इसको अगर हम F L लिखे हैं तो यहाँ पर जो F L की value आएगी यह कित्तिया जाएगी हो जाएगी M U N के equal और यहाँ पर जो F L होगा इसकी value कित्या जाएगी M U N जो होगा यहाँ M G के बराबर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर जो vertical direction है उसमें कोई movement नहीं होता है तो यहाँ पर हमें जो limiting force मिला उसके value मिल गाएगी तब M U N G के equal और जब भी कोई object stationary होता है तो उसमें जो हमें minimum force लगाने की ज़रूरत होती है वो होता है M U N G के equal जहाँ पर M U जो है वो limiting friction है और अगर यह cart जो है motion में आ जाए तो उसमें जो इस पर friction force लगेगा वो kinetic friction force के equal होगा और जो kinetic friction force होगा अगर हम kinetic friction को M U 1 लिखें तो यहाँ पर जो force लगेगा अगर यह cart motion में है तो during motion we need to apply only kinetic friction force और जो kinetic friction force होगा अगर उसको हम F1 से लिखें तो जो F1 की value होगी वो कित्ती हो जाएगी हो जाएगी mu1 into n के बराबर और F1 का value हो जाएगा mu1 into mg के बराबर और जो limiting friction होता है limiting friction mu होता है यह always greater than kinetic friction होता है इसका मतलब यह है कि कि जो limiting friction force है FL यह always greater than F1 होगा मतलब जो kinetic friction force होगा उससे always greater होगा जो limiting friction force है इसका मतलब यह है कि जब भी कोई cart या object stationary state में हो तो उसको खीचने के लिए जो उसके first few steps है उनमें ज्यादा force लगाना पड़ेगा है क्योंकि उसमें हम limiting friction force के opposite work कर रहे होंगे और जो limiting friction force होगा वो हमेशा ज्यादा होगा जो इसका kinetic friction force है उससे तो यहाँ पर यहाँ पर भी जो horse है उसको first few steps के लिए ज्यादा harder उस card को खीचना पड़ेगा तो यहाँ से जो हमारा assertion है यह तो सही पता चल गया अब जो region है उसको देखते हैं अब यहाँ पर हमें region दे रखा है the first few steps are always difficult जो region है हमारा वो philosophy collect है लेकिन इसको अगर हम physics के द्रिश्टी से देखे तो यह गलत है क्योंकि यहाँ पर इसका कोई significant नहीं है कि first few steps जो होता है हमेशा harder ही हो difficulty हो तो जो region है यह हमारा यहाँ पर गलत है तो हम देखते हैं कि जो हमारे options दे रखे हैं उनमें से कौन सा option correct होगा तो जो हमारा third option है वो है if assertion is true but reason is false तो हमारा यहाँ से third option correct हो जाएगा क्लासिक से 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जाधा students का भरोसा आज जी डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स उपर आज चार्सो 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 पर झाल